इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भौतिक और रासायनिक परिवर्तन के ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नोत्तरों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि भौतिक परिवर्तन है क्या और रासायनिक परिवर्तन क्या है। तो चलिए देखते हैं इसको। भौतिक परिवर्तन यानी कि Physical चेंज, इसमें पदार्थ की केवल भौतिक अवस्था ही बदलती है, उनके रासायनिक गुण परिवर्तित नहीं होते हैं। और भौतिक परिवर्तन अस्थायी होता है तथा उत्क्रमणीय होता है। उत्क्रमणीय यानी कि रिवर्सिबल है, यानी कि पदार्थ है उसकी अवस्था बदल जाती है और वह पुनः उसी अवस्था में वापस आ जाता है। जैसे पानी से बर्फ बनना, बर्फ से वापस पानी बनना, इसमें नया पदार्थ नहीं बनता है। तो ये जो खास बात है भौतिक परिवर्तन की, हमें इनको ध्यान में रखना है। इसी प्रकार से दूसरा है रासायनिक परिवर्तन यानी कि Chemical चेंजेस। इसमें पदार्थ की भौतिक अवस्था के साथ साथ में उसके रासायनिक गुण भी बदल जाते हैं और यह स्थायी होता है और अनुत्क्रमणीय है यानी कि इरिवर्सिबल है। और इसमें खास बात है कि नया पदार्थ बनता है। तो हमें यहां पर इन पॉइंट को ध्यान में रखना है। और अब अपन बात करते हैं इसके प्रश्नोत्तरों के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है, यानी कि Physical चेंज कौन सा है। तो पानी का बर्फ में परिवर्तन भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि पानी से बर्फ बन सकती है और बर्फ से वापस पानी बन सकता है, यह रिवर्सिबल है, इसलिए यहां पर यह भौतिक परिवर्तन है। दूसरा ऑप्शन दे रखा है मानव में श्वसन, रेस्पिरेशन जो है वो जो भोज्य पदार्थ हैं उन पदार्थों के ऑक्सीकरण से ऊर्जा मुक्त होती है। यहां हम पुनः उन पदार्थों को प्राप्त नहीं कर सकते, अतः यह रासायनिक परिवर्तन है। मानव में भोजन का पाचन, जटिल जो कार्बनिक पदार्थ हैं उनका विभिन्न एंजाइमों के द्वारा सरल पदार्थों में बदलना पाचन कहलाता है। जैसे कार्बोहाइड्रेट पॉलीसेकेराइड है तो वो डाइसेकेराइड फिर मोनोसेकेराइड में सरल अणु, सरल अणुओं में टूटता है। इसी प्रकार से प्रोटीन जो है वो एमिनो एसिड में टूटता है। इसी प्रकार से वसा जो है वो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में टूटता है। तो यहाँ पर भोजन का पाचन जो है वो भी एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है। और दूध से दही जमना रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि वापस अपन दही से दूध प्राप्त नहीं कर सकते, अनुत्क्रमणीय है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पानी का बर्फ में परिवर्तन, पहला ऑप्शन सही है।
दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। हम रसोई में जिस गैस का उपयोग करते हैं, अपने घरों में जो रसोई गैस सिलेंडर है उसकी बात हो रही है, वह द्रवित पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी गैस कहलाती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कहलाती है। सिलेंडर में एलपीजी गैस द्रव के रूप में होती है, क्योंकि इसको सिलेंडर में भरते समय बिल्कुल कंप्रेस किया जाता है, संपीड़ित किया जाता है और ये द्रव अवस्था में सिलेंडर में हो जाती है। परंतु सिलेंडर से बाहर आते ही ये गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। ये एक पहला परिवर्तन ए इसको नाम दे दिया गया है। फिर यही गैस जलती है, ये परिवर्तन बी कहलाता है। तो यहाँ पर इससे संबंधित कुछ कथन जो है उनके बारे में नीचे बताया गया है। हमें सही कथन का चयन करना है। पहला जो कथन है वह है प्रक्रम ए एक रासायनिक परिवर्तन है। देखो प्रक्रम ए क्या था, एलपीजी द्रव में है और ये गैस में बदलती है। तो द्रव से गैस में बदलना और गैस से द्रव में बदलना ये तो भौतिक परिवर्तन है, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत है। दूसरा है प्रक्रम बी एक रासायनिक परिवर्तन है। हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि गैस का दहन हो रहा है, जल रही है गैस, तो एक रासायनिक परिवर्तन है। तीसरा है प्रक्रम ए और बी दोनों ही रासायनिक हैं, ये भी गलत है। इसमें से कोई भी प्रक्रम रासायनिक परिवर्तन नहीं है, सेकंड वाला रासायनिक है, तो यहाँ पर ख आंसर इसका सही हो जाएगा कि प्रक्रम बी जो है वो एक रासायनिक परिवर्तन है। फिर आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीन है, कौन सा परिवर्तन, कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, यानी कि केमिकल चेंज नहीं है, इसका मतलब फिजिकल चेंज है, भौतिक परिवर्तन है। तो मोम का जलना रासायनिक परिवर्तन है। देखिए कागज का जलना, लकड़ी का जलना, कोयले का जलना, ये सारे के सारे रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि उसमें राख बन जाती है। मैग्नीशियम का तार का जलना, मैग्नीशियम का फीता, रबड़, सॉरी मैग्नीशियम का जो रिबन है, मैग्नीशियम धातु है, और चाहे इसका तार हो या रिबन हो, अगर वो जलता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। तो यहाँ पर दहन होना जो है एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है। जल का उबलकर वाष्प बनाना, यानी कि पानी से भाप बनना और भाप से वापस पानी बनना, ये एक भौतिक परिवर्तन है, तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा। लोहे में जंग लगना, जो आयरन है उसका कोरोजन यानी कि संक्षारण होना, तो हमें यह पता है कि धातुओं का जो संक्षारण होता है, जैसे लोहे का जंग लगना अपन बात करते हैं, तो इसमें फेरिक ऑक्साइड बन जाता है, और जंग लगने पर उसका वज़न बढ़ जाता है, क्योंकि जो वायुमंडलीय नमी और आर्द्रता है, उसके कारण धातु का संक्षारण होता है वायु की उपस्थिति में। तो इसका करेक्ट आंसर जो है अपना तीन नंबर हो जाएगा। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन है, निम्न में से भौतिक परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन कौन सा है? तो पौधे की वृद्धि जो है ये रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि पौधे की जो ग्रोथ हो चुकी है वो वापस अपने आप सबसे पहले वाली स्थिति में नहीं आ सकता। दूध का फटना भी रासायनिक परिवर्तन है। लोहे के चूर्ण व बालू को मिलाना, देखो लोहे का चूर्ण है, पाउडर है और बालू मिट्टी जो है, सैंड है, उसको अपन आपस में मिक्स कर देते हैं। तो ये एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि अपन चुंबक के पृथक्करण विधि से लोहे को वापस अलग कर सकते हैं मिट्टी में से। और खाना पकाना, भोजन का पका, पकना या पकाना जो है वो भी रासायनिक परिवर्तन है। तो यहाँ पर जो सी ऑप्शन है, तीसरा जो ऑप्शन है वो भौतिक परिवर्तन है, इसका सी आंसर हो जाएगा सी। इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर पांच है कि कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, यानी कि केमिकल चेंज कौन सा नहीं है। तो देखिएगा जो अवक्षेपण है, अवक्षेपण एक प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है। तो यहाँ पर ये रासायनिक परिवर्तन है। अवक्षेपण में होता क्या है कि जब अभिकारक अभिक्रिया करके उत्पाद बनाते हैं तो कुछ उत्पाद अभिक्रिया में काम लेने वाले उपकरण जैसे टेस्ट ट्यूब है या कोई बीकर है या फ्लास्क है, उसके पेंदे में एकत्रित हो जाते हैं और अघुलनशील पदार्थ बनाते हैं, उसे अपन अवक्षेप कहते हैं। तो ये जो अवक्षेप बनता है ये रासायनिक परिवर्तन का एग्जाम्पल है। इसी प्रकार से लोहे का चुंबक में बदलना, लोहे का चुंबक में बदलना जो है वो भौतिक परिवर्तन है। तो अपना जो प्रश्न था कि रासायनिक परिवर्तन नहीं है यानी कि भौतिक परिवर्तन, तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा। अब लोहा एक धातु है और अपन किसी चुंबक को बार-बार उस लोहे की छड़ पर या धातु पर रगड़ते हैं तो चुंबक के गुण उस लोहे में आ जाएंगे, फिर भी ये लोहा रहेगा, उसमें चुंबक के गुण जरूर आए हैं। और अगर उस लोहे जिसमें चुंबक के गुण आए हैं उसको अपन बार-बार पीटेंगे या गर्म करेंगे, ऊपर से नीचे गिराएंगे, तो उसके चुंबकत्व के गुण वापस समाप्त हो जाएंगे। तो कहने का मतलब यह है कि एक प्रकार का उत्क्रमित है, परिवर्तन है। तो लोहे में चुंबक के गुण आए हैं, चुंबकत्व का जो गुण है वो वापस भी खत्म हो सकता है, तो ये भौतिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का जलना, तो जलना के अपन अपने बात की थी अभी, तो रासायनिक परिवर्तन है। उदासीनीकरण अभिक्रिया में अम्ल और क्षारक परस्पर क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं, उसको उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो ये एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है उदासीनीकरण भी। तो यहां पर इसका बी ऑप्शन जो है वो सही है। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक परिवर्तन की पहचान करें, केमिकल चेंज कौन सा है। पेड़ों को काटना, देखो लकड़ी के टुकड़े करना या काटना एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है।
क्योंकि उसके रासायनिक गुण नहीं बदलेंगे, पेड़ को अपन काटेंगे तो वो पेड़ का टुकड़ा ही रहेगा, लकड़ी का टुकड़ा ही रहेगा। मक्खन का एक बर्तन में पिघलना, घी है, मक्खन है, उसको अपन गर्म करेंगे तो पिघल जाएगा, ठंडा करेंगे वापस ठोस अवस्था में आ जाएगा, यही भौतिक परिवर्तन है। कली से फूल बनना, जो फ्लावर बड है, पुष्प कलिका जिसको कहते हैं अपन, और उससे फूल बन जाता है तो फूल से वापस पुष्प कलिका नहीं बन पाती है, तो यह यहाँ पर इसका सही आंसर है रासायनिक परिवर्तन का। कांच का टूटना, कांच की बनी हुई कोई भी वस्तु है अगर वो टूटती है तो वो कांच ही रहेगा, उसके गुण नहीं बदलेंगे, रासायनिक परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ पर अपन वापस उस टूटे हुए कांचों से पुनः उसको पिघला करके फैक्ट्रियों के अंदर वैसा ही कांच या वैसी ही वस्तु दोबारा बना सकते हैं। तो यहाँ पर कांच का टूटना जो है भौतिक परिवर्तन है, तो इसका सही आंसर जो है पुष्प कलिका पुष्प में बदलना रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भौतिक परिवर्तन की पहचान कीजिए। यहाँ कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं और उन, उनमें अपन को पहचान करनी है। मेहंदी का रचना यह रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि मेहंदी में जो रासायनिक पदार्थ होते हैं उसके कारण मेहंदी मुख्य रूप से अपन जैसे हाथों पे लगाने का सजावट के तौर पर या बालों में लगाने के लिए काम में लेते हैं, तो मेहंदी का रचना एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है। दूसरा स्टेटमेंट है विद्युत तरंग का जल में प्रवाहित होना तथा उसका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूटना। यह विद्युत अपघटन अभिक्रिया का एग्जाम्पल है। विद्युत अपघटन अभिक्रिया जो वियोजन अभिक्रिया है उसमें जब अपन जल के अंदर विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो H2O जो वाटर जो है वो हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन दोनों गैसों में वियोजित हो जाता है। तो यहाँ पर यह है रासायनिक परिवर्तन है। जल में साधारण नमक का घुलना, जल में नमक का घुलना या चीनी का घुलना, शक्कर का घुलना, यह भौतिक परिवर्तन है। अपन वापस इसको गर्म करेंगे तो पानी तो वाष्प बन के उड़ जाएगा और नीचे जो है वो नमक या जो चीनी जो अपन ने घोली है वो शेष रह जाएगी। तो ये भौतिक परिवर्तन का एग्जाम्पल है, इसका करेक्ट आंसर है। लकड़ी और कागज का जलना, देखिए वस्तुओं का जलना जो है, दहन होना रासायनिक परिवर्तन है क्योंकि उसमें उसकी राख बन जाती है। लेकिन बल्ब का जलना, बल्ब का जलना भौतिक परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन नहीं है, क्योंकि वहां पर बल्ब जो है प्रकाश दे रहा है, उसका दहन नहीं हो रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। परिवर्तन उत्क्रमित किया जा सकता है। उत्क्रमित यानी कि भौतिक परिवर्तन की बात हो रही है, वापस प्राप्त करना। तो आसवन, आसवन एक विधि है, दो द्रव्य पदार्थों का मिश्रण है उसे पृथक करने की विधि है। जैसे मान लीजिए पानी है, पानी में एथिल एल्कोहल यानी कि एथेनॉल यानी कि शराब अपन ए, मिली हुई है और अपन चाहते हैं कि शराब से पानी अलग हो जाए, तो आसवन विधि का अपन प्रयोग करेंगे और उसमें एथेनॉल और पानी का दोनों का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो अलग अलग है। तो यहाँ पर द्रव अवस्था से वाष्प और वाष्पीकरण से वाष्प बनेगी और उस वाष्प को पुनः अपन संघनन के द्वारा ठंडा करके उसको कंडेंसेट करके और अपन जो है वापस द्रव प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आसवन विधि जो है एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है, इसको उत्क्रमित किया जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर यही हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में जो रॉ मटेरियल है, कच्ची सामग्री है, वो CO2 पौधा वायुमंडल से प्राप्त करता है, जल जड़ों से प्राप्त करता है, और इन दोनों के संयोजन से in the presence of light, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश कोई भी हो सकता है, सूर्य के प्रकाश किस लिए अपन बात कर रहे हैं कि पौधे जो है मोस्टली सनलाइट के अंदर फोटोसिंथेसिस मैक्सिमम कर पाते हैं और उनके अंदर जो क्लोरोफिल है उसकी उपस्थिति में भोजन बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं। साथ में ही बाय प्रोडक्ट यानी कि उप उत्पाद या सह उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन गैस मुक्त करते हैं, जो कि जल के अणुओं के टूटने से बनती है। तो यहाँ पर फोटोसिंथेसिस केमिकल रिएक्शन है, यानी कि केमिकल चेंजेस है। किण्वन फ्रेगमेंटेशन जो है वो भी एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि अपन अंगूर के रस से या जौ के रस से किण्वन के द्वारा शराब का उत्पादन करते हैं। तो यहाँ पर एक प्रकार का अपना अनुत्क्रमणीय है, यानी कि रासायनिक परिवर्तन है। आम का पकना, फलों का पकना, कोई भी फल हो उसका पकना जो है वो रासायनिक परिवर्तन है। वापस अपन कच्चा फल प्राप्त नहीं कर सकते, उसी फल को कच्चा नहीं बना सकते। तो यहाँ पर आसवन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहले वाला। अगला क्वेश्चन है परिवर्तन जो उत्क्रमित नहीं किया जा सकता, यानी कि रासायनिक परिवर्तन की बात की जा रही है। क्रिस्टलीकरण जो है वो भौतिक परिवर्तन है। क्रिस्टलीकरण का मतलब ये होता है, जैसे मान लीजिए अपने पास कोई विलायक है, जैसे पानी है, सॉल्वेंट, और पानी में अपन ने कोई ठोस पदार्थ मिलाया, जैसे चीनी मिलाई, और मिलाते गए और ज्यादा मिलाते गए उसी पानी के अंदर, और एक कंडीशन, एक स्थिति ऐसी आएगी कि अपन उसके अंदर और ज्यादा चीनी नहीं मिला पाएंगे। तो उस स्थिति के समय द्रव्य और जो ठोस की जो अवस्थाएं है वो क्रिस्टलीय अवस्था कहलाती है, और इस प्रक्रिया को अपन क्रिस्टलीकरण कहते हैं। और जो ठोस और द्रव्य इस अवस्था में जो है उनको अपन वापस अलग-अलग कर सकते हैं, पृथक कर सकते हैं क्रिस्टलीकरण के द्वारा। तो क्रिस्टलीकरण को तो उत्क्रमित किया जा सकता है। दूसरा है शुष्क सेल, ड्राई सेल, जिसको अपन लेक्लांसी सेल भी कहते हैं। तो शुष्क सेल जो अपन मोस्टली घरों में, टॉर्च में, बैटरी में काम में लेते हैं। तो यहाँ पर वो शुष्क सेल है, ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और ये यूज़ एंड थ्रो वाला जो सेल है, क्योंकि कुछ समय तक अपन इसको काम में लेंगे तो यहाँ पर इसको अपन दोबारा उत्क्रमित नहीं कर सकते, चार्ज नहीं कर सकते। तो यही आंसर इसका सही है। आइसक्रीम का पिघलना, आइसक्रीम बर्फ़ है वो पिघलेगी और अपन वापस उसको बर्फ़ में बदल सकते हैं तो उसको उत्क्रमित कर सकते हैं। प्रिज्म से प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, प्रिज्म अपन देखा है, अपन ने प्रिज्म जानते हैं इस प्रकार से ये प्रिज्म है और इसमें जब श्वेत प्रकाश प्रवाहित करते हैं तो ये सात अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाता है। सबसे अधिक विक्षेपण तो है वॉयलेट कलर का, उससे कम विक्षेपण जो है indigo, V I B G Y O R, सबसे कम विक्षेपण रेड कलर का होता है। यहाँ प्रकाश सात रंगों में विभक्त होता है तो यहाँ पर प्रकाश का वर्ण विक्षेपण है, परंतु यहाँ पर ये सात रंग जो है इनको अपन वापस श्वेत प्रकाश में परिवर्तित कर सकते हैं। जब दूसरा प्रिज्म इसके अपोजिट इस प्रकार से उल्टा लगाया जाए और ये सातों प्रकाश की किरणें जो है सातों रंग वाली जब इस प्रिज्म से गुजरेंगी तो ये वापस श्वेत प्रकाश हमें प्राप्त हो जाएगा। इसलिए प्रकाश का जो वर्ण विक्षेपण है वो एक प्रकार का उत्क्रमित किया जा सकता है, यानी कि भौतिक परिवर्तन है। तो करेक्ट आंसर जो है वो शुष्क सेल है। निम्नलिखित प्रक्रमों के अंतर्गत होने वाले परिवर्तनों को भौतिक परिवर्तन के रूप में क्लासिफाई कीजिए। यहाँ हमें इनका चयन करना है कि कौन-कौन से परिवर्तन भौतिक परिवर्तन है। तो देखो, फलों से सलाद बनाना भौतिक परिवर्तन है, कोई नया पदार्थ नहीं बना है, उसमें कोई गुण उसके बदले नहीं है। फलों से अपन ने उसको टुकड़े किए, चाकू से बस सलाद बन गया। भोजन का पकना, यहाँ पर यह रासायनिक परिवर्तन है। कोयले का जलना रासायनिक परिवर्तन है। हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन से संयोजन, हमारे रक्त के अंदर जो आरबीसी है और वो ऑक्सीजन का परिवहन करती है, तो ऑक्सीजन का संयोजन और वियोजन चलता रहता है, तो यहाँ पर ये एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है। एल्यूमिनियम के टुकड़े को पीटकर उसका पतला पात्र यानी कि फॉइल बनाना, यह भी भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि एल्यूमिनियम को अपन धातु है उसको तन्यता का गुण भी उसमें होता है, आघातवर्ध्यता का गुण उसमें होता है, अपन पीट करके पतली चादर बना सकते हैं। तो इस प्रकार से और वापस उसको अपन मनचाहा आकार दे सकते हैं। और सीसा संचायक सेल, सीसा संचायक सेल जो है ये भी एक प्रकार का अपना भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि इसमें जो अभिक्रियाएं होती हैं वो उत्क्रमणीय होती हैं। यानी कि जो सीसा संचायक सेल है उसमें जो लिथार्ज भरा होता है, जो लेड ऑक्साइड होता है, वो चार्ज और डिस्चार्ज बैटरी जो होती है अपनी मोटर गाड़ियों में, वो उत्क्रमित वाली है, भौतिक वाली है। तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, चार, पांच और छह। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। एक, चार, पांच और छह, ये सही ऑप्शन सही है, तो इसका आंसर सही हो जाएगा।
निम्न में से सत्य कथन है, सत्य कथन का चयन करना है। पहला ऑप्शन है लकड़ी के लट्ठे को टुकड़ों में काटना एक रासायनिक परिवर्तन है, नहीं यह भौतिक परिवर्तन है। ठीक है, क्योंकि लकड़ी के टुकड़ों को अपन काटेंगे तो लकड़ी ही रहेगी, वो उसमें गुण लकड़ी के रहेंगे, नया पदार्थ नहीं बना है। पत्तियों से खाद का बनना भौतिक परिवर्तन है, यह भी स्टेटमेंट गलत है। पत्तियों से खाद का बनना रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि पत्तियों से खाद बन गई, खाद से वापस पत्तियां नहीं बन सकती। भाप का संघनन रासायनिक परिवर्तन नहीं है, हाँ रासायनिक परिवर्तन नहीं है, इसका मतलब भौतिक परिवर्तन है। तो भाप जो जलवाष्प है उसको अपन संघनित करेंगे तो संघनन के कारण वापस वो है द्रव अवस्था में बदल सकता है। तो भाप का संघनन जो है वो क्या है अपना एक प्रकार से भौतिक परिवर्तन है, ये इसका सही आंसर है। लोहा और जंग एक ही पदार्थ है, जी नहीं, लोहा अलग है, लोहा जो लोहा धातु है आयरन है, और जब लोहा नमी जल वाष्प और वायु के ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो जंग बन जाता है, यानी कि F E two O three जंग का जो सूत्र है उसमें फेरिक ऑक्साइड बन जाता है। दोनों अलग अलग चीजें हैं, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा स। यहां देखते हैं अपन कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर 12 में। अवायवीय जीवाणु यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो वायु की अनुपस्थिति में भी जिंदा रह सकते हैं, वो अवायु जीवाणु होते हैं। वो जैविक अपशिष्ट पदार्थ जैसे गोबर है या फलों के सब्जियों के छिलके हैं, उनको अपघटित करके जैव गैस बायोगैस बनाते हैं। बायोगैस जिसको अपन गोबर गैस भी कहते हैं, उसमें मुख्य रूप से मेथेन होता है। तो ये परिवर्तन ए है। और फिर ये जो जैव गैस है उसको ईंधन के रूप में अपन जलाते हैं, तो ये परिवर्तन बी है। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट दिए गए हैं उनमें से सही कथन का अपन को चयन करना है। तो यहाँ दिया कि प्रक्रम एक रासायनिक परिवर्तन है, बिल्कुल सही है। जैविक अपशिष्ट पदार्थ से गैस बन गई, बायोगैस बन गई, तो ये रासायनिक परिवर्तन है, यानी कि इस गैस से वापस अपन गोबर या अवशिष्ट पदार्थ प्राप्त नहीं कर सकते। प्रकरण बी रासायनिक परिवर्तन है, जी बिल्कुल सही बात है। इसको अपन ने जलाया ईंधन को, बायोगैस को, तो जलाने से यहां पर इसको वापस अपन प्राप्त नहीं कर सकते, तो रासायनिक परिवर्तन है। प्रकरण ए और बी दोनों ही रासायनिक परिवर्तन है, ये करेक्ट आंसर है, क्योंकि यहां पर पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, परंतु तीसरा इन दोनों को मिलाकर के बनाया है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा स। रासायनिक परिवर्तनों का समूह यानी कि ग्रुप ऑफ Chemical चेंजेस कौन सा है? तो दूध से पनीर बनाना ये रासायनिक परिवर्तन है। खींचे रबड़ बैंड से सामान्य साइज का रबड़ बैंड, क्योंकि रबड़ जो होता है उसके अंदर इलास्टिसिटी की नेचर होती है, उसकी प्रवृत्ति होती है, उसको खींचते हैं तो उसके आकार आकृति बढ़ जाती है, छोड़ते ही वापस वैसी हो जाती है, तो ये भौतिक परिवर्तन है। जठर में अन्न का पाचन, हमारा जो स्टोमक है, स्टोमक के अंदर जो अपने जो खाना खाया है उसका डाइजेशन होता है, पाचन होता है, तो ये रासायनिक परिवर्तन है। नेफ्थलीन की गोली का हवा में खुला रखने पर उसका आकार कम होना, नेफ्थलीन जिसको अपन कपूर भी कहते हैं, तो ये नेफ्थलीन जो है एक ऊर्ध्वपातक पदार्थ है, यानी कि ठोस अवस्था से सीधे ही गैसीय अवस्था में बदल जाता है और गैस से वापस सीधे ही ठोस अवस्था में जो आ जाता है वो ऊर्ध्वपातन कहलाता है। तो यहाँ पर यह भौतिक परिवर्तन है। शाहाबादी फर्श या काले फर्श पर नींबू के रस का दाग। देखो शाहाबादी फर्श जो है वो है संगमरमर का जो फर्श होता है अपना, संगमरमर यानी कि मार्बल जिसको अपन कैल्शियम कार्बोनेट जिसका सूत्र है, और कैल्शियम कार्बोनेट की अभिक्रिया अपन नींबू के साथ में नींबू का रस यानी कि सिट्रिक या साइट्रिक एसिड जिसको अपन कहते हैं, अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाई है। और कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि धातु कार्बोनेट है, धातु कार्बोनेट की जब अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। तो उस समय जो पदार्थ बनता है एक रासायनिक अभिक्रिया हुई है, तो एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है। पटाखों का विस्फोट, पटाखे जब जलाते हैं तो उसमें जो बारूद है उसके जल जाने से उसकी राख बन जाती है और बहुत ज्यादा ध्वनि साउंड उत्पन्न होता है। तो ध्वनि उत्पन्न होना, गंध का उत्पन्न होना या गंध का बदल जाना, ये रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है। तो यहाँ पर यह रासायनिक परिवर्तन है। तो कहने का मतलब अपन को इसमें से रासायनिक परिवर्तन को सिलेक्शन करना था। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए वाला पहला, ये यानी कि एक नंबर दूध से पनीर रासायनिक है, तीन नंबर भोजन का पाचन रासायनिक है, पाँच नंबर जो मार्बल की अभिक्रिया अम्ल के साथ करवा रहे हैं रासायनिक है, पटाखों का विस्फोट जो है रासायनिक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्न में से कौन सा विकल्प रासायनिक परिवर्तन है? देखो कोयले का जलना, कागज का जलना, कोयले का जलना, लकड़ी का जलना, ये सारा क्या है अपना रासायनिक परिवर्तन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोयले का जलना। शुष्क बर्फ का सब्लिमेशन, सब्लिमेशन बोलते हैं ऊर्ध्वपातन को। शुष्क बर्फ यानी कि ड्राई आइस जिसको कहते हैं D two O, heavy water भारी जल, ठीक है। तो ये डी टू जो है ये हाइड्रोजन का जो दूसरा समस्थानिक है यानी कि ड्यूटेरियम। तो जो शुष्क सॉरी शुष्क बर्फ जो है वो ठोस CO2 को कहते हैं। सॉलिड जो CO2 है, ठीक है, यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको बहुत ज्यादा कंप्रेस किया जाए तो ये शुष्क बर्फ होती है और ये इसका सीधे ही ऊर्ध्वपातन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर यह भौतिक परिवर्तन है। सोने का पिघलना, सोना एक मेटल है, धातु है और AU इसका फॉर्मूला है औरम, और महँगी धातु है। सोने का पिघलना, क्योंकि सोने को अपन गर्म करेंगे तो ये द्रव अवस्था में बदल जाएगा, लेकिन फिर भी ये इसका गुण जो है वो सोना ही रहेगा। ऐसा तो है नहीं कि सोने को गर्म करेंगे पिघलाएँगे तो ये लोहा बन जाएगा, कोई अन्य धातु में बदल जाएगा। गुण सोहे के, सोने के रहेंगे, वापस ठंडा करेंगे तो वापस ठोस अवस्था में आ जाएगा। तो ये भौतिक परिवर्तन है। चीनी का पानी में घुलना, चीनी या शक्कर का इनका पानी में घुलना जो है वो भौतिक परिवर्तन है। तो यहाँ रासायनिक परिवर्तन है कोयले का जलना।
और लास्ट क्वेश्चन जो है उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। कौन सा परिवर्तन उत्क्रमित किया जा सकता है? उत्क्रमित यानी कि रिवर्सिबल है, रिवर्सिबल यानी कि भौतिक है। तो अपन इनका चयन करते हैं भौतिक परिवर्तनों का। कच्चे अंडे से उबला हुआ अंडा, अंडे को अपन ने बॉईल कर लिया तो वापस से अपन कच्चा अंडा प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है, तो रासायनिक परिवर्तन हुआ। गाढ़े घोल से इडली बनाना, इडली का जो घोल है उससे अपन इडली, इडली डोसा बनाते हैं ना, तो वहाँ इडली बन चुकी है तो उससे वापस उसका गाढ़ा घोल अपन प्राप्त नहीं कर सकते, रासायनिक परिवर्तन है। गीले कपड़े से सूखे कपड़े, गीले कपड़े से सूखा कपड़ा उसको वापस जो है नमी के संपर्क में, पानी के संपर्क में आ जाएगा, पुनः गीला हो जाएगा, ये भौतिक है। ऊन के धागे से बुना हुआ स्वेटर, स्वेटर से अपन वापस धागा उसको उधेड़ सकते हैं। ठंडे दूध से गर्म दूध, दूध को ठंडा करना गर्म करना भौतिक है। सीधी डोरी को कुंडली डोरी बनाना, डोरी को लपेट लेना, उसको वापस सीधा कर देना भौतिक परिवर्तन है, सामान्य एग्जाम्पल है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा तीन चार पांच और छह। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। ये रहा तीन चार पांच और छह, यानी कि बी ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर हमने Physical चेंजेज, चेंजेज और Chemical चेंजेज जो भौतिक और रासायनिक परिवर्तन है उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है उनको समझा। यहाँ एक बात और बता दूँ आपको, मोमबत्ती का जो जलना है, देखो अगर केवल आता मोम का जलना, तो मोम का जलना जो केवल है वो तो है जलने के लिए अपन बात करते हैं रासायनिक परिवर्तन। लेकिन जब मोमबत्ती जलती है तो उसमें मोम भी जल रहा है तो रासायनिक परिवर्तन भी होता है और मोम पिघल भी रहा है, तो मोम का पिघलना जो है वो भौतिक परिवर्तन है। तो केवल मोम का जलना रासायनिक परिवर्तन है और मोमबत्ती का जलना जो होता है उसमें भौतिक और रासायनिक दोनों परिवर्तन होते हैं, क्योंकि वहाँ पर मोम जल भी रहा है और मोम पिघल भी रहा है। तो यहाँ ये आपको थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना है। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आगे भी बहुत सारे इसमें अपन कंपटीशन एग्जाम के लिए वीडियो डालने वाले हैं, तो बने रहिएगा चैनल पर। Thank you very much.